उजमा जी बहुत बहुत सौगत है मेरे इस चैनल इन्लियन एक्स मुस्लिम साहिल पर थेंक यू सो मच साहिल जी आपका मुझे इन्वाइट करने का मुझे मौगा देने का कि मैं अपनी लाइट के साथ में शैर करिकों भाव बहुत शुक्री है आपका बजगे अच्छा देड़ बजगे सब्सक्राइब कर सकते हैं या तो हम सुकुन से कर सकती है या बन सब्सक्राइब करनी होती है तो यह कोई मुश्किन नहीं उज्मा जी आप बार-बार हमारे इस चैनल में जुड़ती रही है कई सारी ओपन लाइफ स्ट्रीम में लेकिन चुके मुझे आपकी स्टोरी पता नहीं है और ऐसा लगता है मुझे के बहुत सारे हमारे व्यूवर्स को भी आपकी स्टोरी नहीं पता होगी तो इसलिए हमने ये के बारे में और जब तक कि आपका इसलाम तक का सफर रहा है साथ रहा है तब तक के बारे में कुछ चीज़े बताएं कोई भी ऐसी डीटेल जो आपको लगता है कि आपको शेयर नहीं करनी है ताके आपकी आइडेंटिटी रिवील हो या आपको कोई सेक्यूरिटी जी जो हूँ मुसलमान घराने में पैदा हूई पाकिस्तान में और नौरμल पाकिस्तान की जैसे गाटर जैसे वो नहीं था माहूल बहुतेTime कि नमास पढ़ते थे गौरान पढ़ते थे रोजा रखते थे सब चीज़ें रखते थे लेकिन इतना जाधा जैसे गाटर नहीं लेकिन जो बेसिक चीजें थी हम लोग फॉलो करते थे तो यह है कि हम लोग तरजमे के साथ कुरान फिरू से पढ़ते थे क्योंकि मैंने अपनी अमी को भी देखा था पड़ से वे तो लेकिन यह था कि इतना जादा तवज्जा कभी तरजमे पढ़ते थे लेकिन तवज्जा इतना कभी नहीं दिया ऐसा कुरान पड़ने का. तो यह था कि उसके बाद फिर जब मैंने कुरान जब तरजम्हे के साथ जब पड़ना शुरू किया है वो around 2000 में पढ़ना शुरू किया है तर्जमे के साथ समझने के लिए लो नोड बनाती थी मैं अपना लेकिन ये था कि जब मेरी जब मेरी पहली यहाँपर जब मैं यहाँपर मैं आस्टेलिया से हूं बॉर्ण पाकिस्तान से हूं लेकिन हम अस्टेलिया में रहती हूं आम अनर्स और यह है कि जब मैंने अपना कुरान तर्जमे के साथ पढ़ना शुरू किया तो मुझे उसके बाद मुझे चीज़े खुलनी शुरू कि अच्छा उसमाटी बस एक चीज़ पूछ लो मैं कि आप यानि आपका बच्पन भी ऑस्टेलिया में ही गुजरा है या करेंट के बिलकicked माहौल था कैमिके इतना सब्रूड़ में उर्तों को को कि इतना दवरीडम नहीं फिर यह के आम ऐसे की इम आइटार्ट फैमिलिश् drilling से तालब रखती हूं आर मतलब जो है। इतना फ्रीडम नहीं है वहाँ पर लड़कियों को लेकिन यह कि जो मेरे पैरंट्स थे वो मला बड़ा वेसे देख भाल करना जैसे पैरंट्स की रिजम्मेदारी है उन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी उन्होंने अपना जो कर सकते हैं इतना उन्होंने किया तो अब वो इस मेरे माबब की जो टेथ होगी तो उसके बाद फिर जो है वो बलके उससे पहले ही मैं जहूं यहां पर आ गई थी अस्टेलिया में मेरी शादी हो गई थी तो यह है कि मैं यहां पर आई तो मैंने कुरान पढ़ना शुरू किया क्योंकि शुरू से दिल्चस्पी थी तर्ज कि मैं के साथ पढ़ूं और डिवोटिड हो जाओं मैं दूआ मांगना तरावी पढ़ना नमाज पढ़ना रोजा रखना यह सारा बिल्कुल और जादा मैं समझती थी कि मैं जित्ता जादा पढ़ूंगी उत्ता जादा बल्ला मुझसे खुश होगा और मेरी जिन्दगी अ जब यह था कि मैंने यह नोट किया कि जो मुसल्मान जो है वो औरतों के साथ जो है जो मेरे इड़ गिड़ में जो औरतों के साथ उनका जादा अच्छा बिहेवियर नहीं वो बहुत जादा उनको डिवैल्यू फील करवाते थे कोई वर्ट नहीं ती जो जहाओ उनको जो ह मेरे शादी हुई यहाँ पर तो उसमें फिर मैंने वही देखा मर्द में मैं समझती थी के शादी के बाद जैसे एक औरत का होता है कि बही शादी के बाद एक फैमिली होगी और बिल्को साइस तरीके से रहेंगे सुकून से रहेंगे इज़त के साथ तो लेकिन वहाँ पर कि अगुसा और सारा कहते हैं डिस्रिस्पेक्टफुल सारी चीजें देखी और मुझे बताएगी है कि आम अनवर्दी और यह के कहते हैं फिर वो मेरा जो हस्बन है वो भी जो है ना में नाजर निकले तो खैर मेरी एक सॉरी में इस से पहले जब ऑस्ट्रेली आने से पहले मेरी एक शादी एक और हो चुकी थी पाकिस्तान में जब मैं इन कोने ती तो वहां पर मेरी हैदराबादी फैमली पहली शादी तो वो जादा लास्ट नहीं रही क्योंके वह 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 भुगा ये क है कि जब यही शादी हुई तो वो लोग जहाचे का डिमांड बहुत कर रह तो उसके बाद भी वो लोग खुश नहीं थे उसके बाद फिर क्या हुआ कि एक दिन जो है मेरा जो एकस हजबन था वो काम पे गया तो जो मेरे मुझे अपने कमरे का दर्वाजा जो बैडरूम का दर्वाजा होता है वो बंद करने की अजाज़त नहीं थी साससर की तरफ से क कि ताके वो मुझे देख सके कि मैं अंदर क्या कर रही हूं तो जब मिने खानावना पका के सारा किस चीज़ का डर था उन्हें मतलब इस तरीके की पाबंदी लगाना कैद रखना यानि डर क्या चीज़ का था उन्हें पता नहीं डर सा बस यह कहते हैं कि हम तुमें नजर क घृ कर नहीं तो मैं हमेशा जो है मैंने कभी ऐसा महाल ना मैंने अपने घर में कहीं भी नहीं देखा मतलब और मैं जो ना बिल्कुल अन इजी फिल करती थी, मैं अपने ठक हार के काम करकर के घर का जब मैं अराम करने जाती थी तो मैं अपना लेग भी स्ट्रेश नहीं कर सकती थी, क्योंकि मुझे वो डल लगा रहे था था, कि कोई मेरे कमरे में आना जाए, तो मुझे कोई ऐसी जिस के आप जो ना दर्वाजा बंद करो, बिल्कुल नहीं थी, बिल्कुल स्टिकली मुझे बता दिया गया था, अच्छा उसमा जी, मैं एक जब हमारी डिसकेशन शुरूर है, तो मैं सुपर चैट या स्टिकर भी ले लू, ताके तो वो मिस नहीं हो जाए, चलेगा ना, आप पीस का सुपर स्टिकर भी जाए, तैंक्स अलोट, और इससे पहले हमारे जैप्रकाश सिंग जी ने 1.99 डॉलर का कॉंटिविशन किया है, तैंक्स अलोट जैप्रकाश जी, गुड वर्क, किप इट अप, जी, तो आप आपने जिस तरीके से बताया के जो एक फीमेल होती है अगर उसका कमरा है, तो प्रिवेसी की भी बहुत जादा जरूरत होती है, यानि घर में कई सारे लोग होते हैं, ससुर होता है, और देवर हो सकते हैं, बाकी लोग भी हो सकते हैं, तो इस तरीके की अगर कोई शर्टे मनवा है कि घर में आप दर्वाजा बन नहीं कर सकती है तो वो privacy कैसा होगा और वो खुद एक female है अगर आपकी सास आपको ये कानून लगा रही है तो वो खुद भी एक female है उनको तो पता होना चाहिए कि privacy क्या होती है खास करके जो female से उनके लिए कपड़े का मसला होता है सोते वक मर्दों के लिए तो इतना problem ये सब चीज में नही है तो जो आपके जो कपड़ों का जो तरीका होता है जो यानि सलवार कमीज उसमें बहुत जादा फिर ध्यान रखना पड़ता आपको खास करके अगर आपकी बड़ी family है तो तो इस तरीके के शर्टे लगाना ये तो खुद में एक अजीब चीज है जी अजीब चीज है उससे दिन में जो है ना मैं अपने कमरे में जाओं या अगर टीवी देख रही हूं या बैठी भी हूं या कुछ खा रही हूं या पढ़ रही हूं या कुछ भी कर रही हूं मतलब कहते हैं कि आप दर्वादा बंद नहीं कर सकती है हमारी हां लाउन नहीं है और जहां तक है कि सिर्फ सास सुसर थे वहां पर तो सास जो थी वो अपने लाउंज रूम में सोती थी और जो सुसर जो थे वो अपने बेड्रूम में सोते थे तो वो लोग भी एक साथ नहीं सोते थे तो मतलब यह कि उन में भी कुछ पतनी क्या प्राब्लम अजीब सी एक हरकत देख ज कुल मना कर दिया था तो एक दफा ऐसा हुआ कि जब मैं यही काम करके खाना मना खिला के लंच के बाद जो है न सफाय करके सब कुछ मैं अपने कमरे में आई तो मैं पूरा वो एक डुबटा जो होता ना बड़ा वाला चादर चादर जो होती है पूरी वो सर से लेके बड़ा पूरा जिसम सुरा सर डबटा पूरे पैर तक धठका हुआ था तो वहां पर बैठी वी थी तो सास जो है मैं नहाने चली गई तो वह जाती थी तो वह एक एक घंटे के लिए जाती गई तो सुसर जो है वह आकि मेरे कमरे में आगे और शड़ बदलने लगे अपनी मैं मेरा में डंग रेगी मुझे बड़ा शॉक पोचा तो मैं इससे आधराम से मैं खड़ी हो गई अपना बैट के से नहारें तो इनना हैदरबादियों में यह था कि मैंजिए बताया गया था कि भई आप जो हमारे बड़े जो माबाप हैं उनकी इहतराम करते हैं अदब स हैं तो बहुता है बज़र्ग जो लोग होते हैं वो सर पे हाट रख के दुआ करते हैं तो वो हाट जो है उनका जो है वो मैंने हाट सर पे रखा तो अब हाट जो है वो उनका मेरे पीट पे जा रहा है, पीट पे जाके मेरे पीछे बलबट पे जा रहा है, फिर हर जगा आके मतलब अपर पर जगा जाने लगा और फिर मुझे अपटी तरफ उन्होंने खीच लिया और वो मुझे जो है किस करने की कोशिश की उन्होंने तो मैंने उस वक जो है उनको पंच मारा खी तो वो दिवार पर जाके चिपक चिपक पहली की तरह क्या उमर थी आपके ससुर के इतनी ऐसी हरकते कर रहे थे वो वह थे मतलब मेरे खाल में सिक्स्टीज के रहे होंगे तबी भी अंदर की वो गर्मी उनकी नहीं गई थी और जो एक यानि बहुज इसको बेटी मानते है वो उनके जहन में नहीं आया था कि यह मेरी बेटी है जी तो यह यह था तो मैं मुझे बिल्कुल मैं I was like मैं भी शेक कर रही थी मेरा जिसम जाना बिल्कुल डर के मारे मुझे नहीं पता कि मैंने किस तरीके से पंच मारा कहां से मेरी यह ताकत आई स्ट्रेंथ आई क्या करने क कि क्योंकि ये कभी ऐसा अपनी लाइब कर अब देखा नहीं में कभी नहीं था तो मैं तो अपने माबाब के घर से उटके बस डारेक्ट शादी हो इसा तो कोई तो खैर ये जब मैंने को पंच मार रहा तो वो नीचे गृ गये धिवार पहले दिवार पर लगे फिर चिप के रहें फेर दिवार ले नीचे आ गए फ्लोर पर उनका चश्म कहले को और था कर्पेट पे लोगल तो फिर उटेनि उन्हों मुझे धंकी की दिवने कि तूस्सर सर ने कि अगर मैंने अपने एक्स हस्बंड को यानि के उनके बेटें को बताया तो वो भी नुकसान में रहेगा और मैं भी नुकसान में रहूंगी तो फिर यह कहके वो रूम से चले गए तो मैं बिल्कुल रोने लगी मैं बिल्कुल मेरी हालत बुरी हो गई बिल्कुल मैं शेक करी कि तो मैंने जो फोन किया अपने एक सब्सक्राइब को उनकी वो खागि को बिजनस जो ऊपा शॉप वो खोर वो करीबी था तो उनको फून करके घर पे बलाया मैंने का आप आईest, तो आए तो उनको मैंने बताया तो सबसे पहले हैं नीकला मेरे एकस हजबन के कि अच्छा तो ये है कि मेरे इतना सारे पैसे उन के पास बढ़े हुएं मेरे बाप के पास और इन्होंने ये हरकच बड़े भाई की बीवी के साथ भी किया लेकिन वो बड़ा बाई यह अकलमन था वो अलग हों कि उसका इसलामराइब रहने लगा बीवी को लेके. और फिर आपके ह़जबन आगे कुछ रियाइक नहीं किया उन्हें? ने, तो फिर कहले करेंगे, चा ठीक, मैं जाता हूँ, अपनी माँसे बात करता हूँ, तो फिर मैं आता हूँ. तो वो कमरे के बाहर जब वो गए है अपनी मा से बात किया है तो मा से जब बात करने के बाद जब वो आपिस आये कमरे में तो काई पलड गई यानि कि डिफरेंट ही सिचुएशन हो गई वो कहने लगे कि भई हमारे इसलाम में ये आया है कि अगर माबाप कहें कि अपने उनकी और नौबत तलाग तक आ गई जी जी इस ट्रेट में का सड़नली तलब बिलकुल ही काया पलट होगी पहले तो बड़ा हमदर्दी दिखा रहा थे एकस हस्बंड लेकिन जो वो कमरे से बाहर गये मा से बात किया उसके बाद कमरे बापिस आए तो कहना है कि हमारे यहां असलाम में यह है कि अगर माबाप जो है वो बोलें के तलाग दे दो बीवी को चाहिए उसकी गलती हो या ना हो आप तलाग दे दो अब अपना बिस्तर पर जो पैक करो सामान मैं आपको छोड़ देता हूं अपके लेकिन उजमा जी आपके जो एकस हजबन थे उनके जहन मे यह बात नहीं आई कि यार आ मैं यानि इसको तो तलाग दे दूँगा लेकिन इसके बाद अगर कोई दूसरी बीवी भी में लाता हूं तो उसके साथ भी तो उसी तरीके का सलूप होने वाला है उनका इसलिए क्योंके नहीं क्योंके मुझे लग रहा था क्योंके जह मेरी शादी हुई थी तो उसके बाद जहेंगे मुझे क्योंके मैं हेदरवादी नहीं थी तो वो बार बार वो वीडियो दिखा थी ती शादियों की कि भई के हिदरबादी खांदान इतना उच्छा आला पते हैं मेरे बेटे को क्या पढ़ गई थी कि यहां पे शादिय कर ली और ये करी copy अ चारी था कि है रभादी नहीं लड़क्यों में शादी हो तो इसके सिंक्ष हूनों अन्हों और जिए उनको यह क्वा ड़रा हूं कि Equal WaterMA जे घार्दी जो कर दिया तो ये कि इसलिए इसलिए जो है ना उनको था और ये बात भी ठीक है, जो मेरा एक्स हजबन था, जो मेरी शादी हुई थी, दो हफ़ते ही हुए थे, तो ये मुझे कहीं किसी से मिलाने के लिए लेकर गए, तो मैं कार के सामने ही खड़ रही हूँ, सजबन के, ये जो हैं भागे, जो घर में जिसके मिलाने के लिए गए त तो बकाइदा महाँ पे किसिंग और हैगिंग शुरू हो गई वहाँ पे, मेरे साम नहीं, तो इनका चक्कर मेरे खाल में कहीं और किसी से और चल रहा था, लेकिन शादी मुझसे कर लिए, तो आपने उजमा जी, ये इतना सब जंजट था, यानि ससूर का कैरेक्टर इक अजीब बताया, तो ये शादी से पहले आपने कोई जाच पढ़ता नहीं की ठीक है, इनका खांदान कैसा है, लोग कैसे है, नेबर से, आम तोर पे अगर हम इंडिया की बात करें, तो शादी से पहले बहुत सारे यानि चेक्स भी होते हैं, कि पता लगाया जाता है, कि फै किया था, किया था, तो सब ने तारीफी की थी, कि ये लोग बड़े चलाक थे, क्योंकि दूसरों से जो आज पास जो इड़ जो नेवर हैं, और जो मेरी जो लोग हैं, जो जानते थे, तो ये लोग दूसरों के साथ बहुत ही, मैंने खुद अपनी आखों से देखा है, कि पहले भी, ये लोग बड़ा खुश अखलाकी से बात करते हैं, कोई समझ नहीं सकता कि इन लोग में ये कोई ऐसी प्राब्लम है, यानि कि बाहर जो है, इनका एक अलगी चहरा है, तो और अंदर कुछ अलगी चहरा था, तो ऐसे लोग बहुत सारे मिलेंगे आपको, और प्राज के दूसरों से अच्छे होते हैं, ताकि अपना एक अंदर करक्रदार है, वो करक्टर जो उनकी परसनालिटी वो चुपा लें, तो ऐसे बहुत से हैं, तो वही ऐसे ही हुआ था कि सबने तारीफ ही की थी, कि अच्छे हैं, बड़े अच्छे लोग हैं, और अपना था भी गया, और इसकी बात है कि यह नहीं प्ता नहीं चालता ना कि जो मेरा एक साथ बंठा उसने अपना जो चक्कर जो जिस नड़की से हो रहा था तो वो अपने माबब को भी नहीं बताया, तो वो हो अपने माबाब से भी जो है न वो चुपाता था हर चीज तो बड़ पर आ गई तो मैंने अपने फैमिली को बताया तो उन्होंने ट्राइ किया कि भई कुछ किया लेकिन ये था फैसला ये हुआ कि भई वो लोग जो चा रहे थे के लटका के रखें न मुझे के ड्रवार्स ना दें वो लटका के रखें बहुत बड़ा मसला रहता है मुस्लिम फ हमारी बेटी सेफ नहीं है वहां पे तो लेकिन फिर भी वो लोग जो ना बड़े अकड में और हाला के चोरी उपर से सीना जोरी वाला जो एक होता है ना प्रिशनाल एक्टिंग वो सारी जो नों ने किया तो आके बकाईदा डिमांड रख रहें के हमें और चाहिए हमें का चाहिए तो हमें यह चाहिए तो जहाज में हमें कुछ ने मिला तो तो फिर जो ना ऐसी टालमटोली करने लगे लगे ला और दिमांड बढ़ा देते हैं कि हम उस वक्ट लड़की लेके जाएंगे अपने गर कि हमें कुछ और दो मतलब कुछ और चाहिए उनको ना तो मैंन ने सबसर की है इन्होंने मेरे सासा क्यों सिलक किया कि कि मैं तो बेटी की तरह उनको तो मुझे बेटी की तरह सिलक करना चाहिए था और मैं तो अपनापको सेब नहीं करती कि मैंने खुला ले ली पर मैंने खुला लेली यह था कि फिर मैं अपने वालिद के पास सौधरव चली गई वहां पर मैं रही हूँ अपने वालिद के साथ बाखी की जो एक दिर साले में वहां रही हूँ अपने वालिद के साथ मैंने रही हूँ वहाँ पर मेरे वालिद ने मुझे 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 वकाइदा परशान थे वो भी जारी बते तो वो कहते थे के वही तुम क्या करोगी पढ़ोगी क्या करना है तो मैंने उनको बोला अपना कि मुझे पढ़ना है अंडिपेंडन वुमेंड बनना है आ डून वाना रिलाई ओन तो फिर जो है वहां से फिर मेरे जो वालिदें उन्होंने मुझे जो है यहां स्टेलिया में पढ़ने के लिए बिजा और यह के बस उसके बाद से फिर मैं यहां पर पढ़ डई हूती इसके बारे में थोड़ा बता दीजे कि या होता है ताके लोगों को बी पता चले जी आप जी ए खुला वो होता है कि जो लड़की लेती है जब मर्द की तरफ से जो होता है विवोर्स होता है खुला वो होता है कि जब वो लड़की लेती है डिवर्स उसको खुला बोलते है अलेदगी लेकिन उसमें यह होता है कि उस लड़की को कुछ जो जायदाद वगयरा में या कोई ऐसी चीज़ मिलता नहीं है कुछ अ कुछ नहीं बिलता उसको जो डीा भी जाता है गिफ्ट वगयरा वो ले लिया जाता है या कि मुझे भी लिया गया था जो जेवराद जो जो जायदेाद आखुता है है वो सारा मुझसे ले लिया जी जी माग लिया तो खुला में यही होता है कि लड़की का कोई अच्छा उसमें और एक तीज भी है उजमा जी के तलाक जो है वो तो मर्ट जो है अगर प्रनाउंस भी कर दे तो तलाक हो जाता है लेकिन अगर खुला लेना है तो आपको प्रस्स वैसे ही हुआ था लेन्दी था काफी ऐसा नहीं है कि बिल्कुल फॉरन हो जा लेकिन वही प्रप पर वर्क होता है काजी होता है सारा लीगल सिस्टम होता है सारा पेपर वर्क सारा सिगनेचर्स वगयरा सारी सब चीज़ें होती हैं तो वही हुआ सारा सिस्टम मेर लगा हो गया कुरान से और जादा में रात रात बैट के कुरान पढ़ती थी बकाइदा जो है वो कहते हैं रोती थी रात पर तो मेरे जो वालिदे दूसरे कमरे में वो मेरे रोना सुनते थे तो वो सुनके आते थे मेरे कमरे में मुझे दिलासा देते थे के भई हम हैं अभी तुम्हारे बाप अभी जिन्दा है, तुम जतीम नहीं हो, हम तुम्हारा फिचर ब्राइट है, तुम क्यों रो रही हो, तुम्हें रोने की जरूरत नहीं है, तो वो मुझे बहुत दिलासा देते थे, कि तुम हम पे बर्डन नहीं हो, तुम हमारी बेटी हो, सराखो पे, सपोर्ट मुझे मेरे वालिच ने मुझे बहुआ सपोर्ड दिया। उनके अध'. तो फिर उनने फिर आ इस्ता इस्ता जो है भी आप तमगारा क्या फ्यूचर को क्या एरादák है क्या करना। क्या चाहती हो तो फिर मैंने को बटा कि पढ़ना चाहती हूं Luck J बनना चाहती हूं और मैं पाकिस्तान में दुबारा नहीं जाना चाहती हूं कि पता है कि वहां पर जो है ना क्या हाल होता है डिवोर्सी जो ओरते होती हैं उनका क्या हशर करते हैं उनको कोई उनको हर कस्टम रवाज रिच्वल में उनको पीछे रखा जाता है उनकी कोई वै नहीं है वैसे ही जब तक कि पाकिस्तान करतम आप यह पता है न हमारी कल्चर में जब तक कि आपके बराबर में साइड में कोई मर्द नहीं ख़ड़ा हो और आकि कोई वैलियू होता है और क्या कैर आ Jeżeli कोई पूछता बिनीचा है जब कई हस्बन के साथ कोई जा लगता है कि ऐसा कोई छूत की विमारी होगे ऐसा लगता है ना कि बिलकुल कोई वैल्यू ही नहीं होती है उनको रिच्वल में शादी बया के रिच्वल्स में और बहुत सा रिच्वल्स में उनको पीछे रखा जाता है उनको इन्वाल्व नहीं किया जाता है तो यही मैंने वालिद को बताया तो उन्होंने फिर सारा सब कुछ इंदिजाम किया तो फिर मैं आउस्टेलिये में आई फिर मैंने पढ़ा यहां पर पढ़ने के बाद फिर मैंने यहां पर मैंने आई टी का इंफरमेशन टेकनोलोजी कम्पीटर मैंने पढ़ा यहां पर तो फिर उसके बा चलड़े पॉलाइट हैं और यह हैं वो है चाहाँ शादी हुई तो शादी के बाद ने जब बेबी बच्चे वह तो उसके बाद फिर ने पता चला कि और यह वहां पर जा मनलब छते हैं पिर पर नफे अपन वह इसी ही निगले उसनल ठे घर पर आकर गुस्टा पित्ता करते थे मतलब गालम गलोच और हमेशा ऐसे ही महौल रहता था अच्छा कुछी को ना जाना ना आना घर में हर चीज मतलब बिलकुल घुस्से में कोई हमेशा नेगिटिव और बिलकुल जैसे ना कोई लाइफ नहीं कोई हैपिनेस नहीं तो यह था कि मैंने फिर भी जो है जिस तरह से करके दस साल गजा रहें उनके साथ तो उसके बाद फिर जाके फिर मुझे हिम्मत पड़ी के मैंने जो है थोड़ा सा कार यहां का ड्राइविंग लाइसेंस लिया वो भी उस पर बड़े बड़े उससे लिया मतलब जबरदस्की करके मैंने खुद ही लिय वो उसमें खुश नहीं थे कि मैं किस तरीके से मैं आगे बढ़ूं अपना अंडिपेंडन बनूं तो वो लेके तो फिर जा उसके बाद फिर मैंने जो है डिसाइड किया कि मुझे नहीं रहना क्योंकि आव उस गेटिंग सिक बहुत बर बिमार रहने लगी थी स्ट्रेस की वज़ा से काफी मेरा बलड प्रेशर हाई रहता था काफी तो मैंने डिसाइड किया कि हाँ मुझे नहीं रहना दस साल का अर्षा काफी लंबा होता है और ऐसे शक्स के साथ दस साल गुजारना ये खुद में ही बहुत डिफिकल्ड काम है जो आपने किया है उसमा जी और उसमें ये भी है कि अल्डेडी एक बार आपको धोका मिल चुका था और उसके बाद फिर से धोका मिलना ये तो यानि किस तरीके से मैं बयान करूं मुझे समझ में नहीं आ रहा है क्योंकि कहावत है ना कि दूद का जला हुआ छांच भी फूक मार मार कर पीता है तो आपके साथ अल्डेडी एक बार धोका हो चुका था और उसके बाद फिर उसी तरीके का धोका मिलना यानि ये बहुत ही जादा दुक्की बात है जब हम ये आपकी बात सुन रहे हैं जी जुकBut còn की बीजह थाए्किन बसी कि मैं रही इसलिए कि एक तो बात यह के फैमली का भी होता कि मुझे बड़ा के रखा जाता ता कि मतलब कोई आम नी के कोई freedom नहीं कोई जैसे कार ना सीखो चलाना नी सीखो मतलब किसी को बुलाओ ना घर पे कही जाओ ना मतलब बकुल जैसे limited ना कोई आखे मेरी ना खुल जाए या मुझे कोई information ना मिल जाए किसी यह तो फिर यह है कि उसके बाद पिर मैंने डिसाइट किया तो फिर मैंने जो है ना आइस्ता इस्ता करके इनका गुस्सा पित्ता सहते वही जो है ना मैंने ड्राइविंग सीखी उजमा जी एक confusion है हमारे एक वीवर को बिजेश गुपता जी कह रहे है इंट शीड ऑन अधर लाइट शीड नर्सिंग नाव आई-ट नो फर्स्ट मैंने जब आप ऑस्ट्रेलियों में आई थी तो मैं आई-ट मैंने किया है यहां पर फर्स्ट जम में आई थी तो मैं आई-ट मैं जब कहते हैं फिर बाद मैंने डिसाइड किया कि मुझे नर्सिंग करनी चाहिए तो फिर मैंने नर्सिंग का कोर्स किया तो फिर मैं आई-ट हूं तो होफ़ली यह किलियर हो चुका होगा